हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Mrmobile में। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो आप भी गूगल पे में ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग का प्रॉब्लम फेस कर रहे होगे। तो हाल ही में मुझे भी ये प्रॉब्लम आया था और इसको मैंने कैसे सॉल्व किया तो वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है वो पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। और दोस्तों, मैं बता दूँ कि मेरे भी अकाउंट से पैसे कट गए थे और सामने वाले के अकाउंट में नहीं गए थे। तो दोस्तों, इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। और दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को भी एक लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन है उसे दबाकर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, google pay का ट्रांजेक्शन जब भी प्रोसेसिंग में चला जाता है तो मेनली दो बातें होती है। एक तो जो ट्रांजेक्शन है वो फेल्ड हो जाता है या फिर पेड हो जाता है। तो जब भी ट्रांजेक्शन फेल्ड हो जाता है तो दोस्तों कंपलसरी जो पैसे होते हैं वो हमारे अकाउंट में रिटर्न आ जाते हैं। और जब ट्रांजैक्शन पेड हो जाता है तो जो पैसे होते हैं वो सामने वाले के अकाउंट में, मतलब जिसको हम लोग भेज रहे होते हैं तो उसके अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं। तो दोस्तों, मेरे केस में क्या हो गया था कि मेरे अकाउंट से तो पैसे कट गए थे, लेकिन जो सामने वाला है उसके अकाउंट में पैसे नहीं गए थे। थोड़ी देर वेट किया, उसके बाद दोस्तों मैंने देखा कि जो ट्रांजैक्शन है वो पेड हो गया। तो मैंने जो सामने वाला है उसको पूछा कि आपके अकाउंट में पैसे आए क्या? वो बोला मुझे मैसेज तो नहीं आया। मैंने बोला फिर आपका जो अकाउंट का बैलेंस है वो चेक कीजिए। तो दोस्तों उसने जब अकाउंट का बैलेंस चेक किया तो दोस्तों उसके अकाउंट में जो पैसे है वो पेड हो चुके थे, मतलब आ चुके थे। तो दोस्तों जब भी ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग में चला जाता है और बाद में पैसे सामने वाले के अकाउंट में क्रेडिट हो जाते हैं तो दोस्तों उसको कोई मैसेज नहीं आता google pay की तरफ से या फिर बैंक की तरफ से। तो दोस्तों यहीं पे प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसे टाइम पे आपको करना क्या है दोस्तों, आपका जो अकाउंट का बैलेंस है उसको चेक करना है या फिर आपका जो पासबुक है उसको अगर आप प्रिंट मार देंगे तो वहाँ पे आपको एंट्री दिख जाएगी। अगर आपके अकाउंट से पैसे कट गए तो दोस्तों आपको आपके अकाउंट से डेबिट की एंट्री दिख जाएगी। और दोस्तों अगर आपके अकाउंट में मतलब अगर ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाता है तो पैसे ऑब्वियसली आपके अकाउंट में रिटर्न आ जाते हैं। तो ऐसे वक्त अगर आप पासबुक की प्रिंट मार देते हैं तो दोस्तों वहाँ पर आपको आपके अकाउंट में क्रेडिटेड की एंट्री देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो के एंड में मैं आपको इतना ही बताना चाहूँगा, अगर आपका ट्रांजैक्शन पेड हो जाता है तो आपको करना क्या है, जिसको आपने पैसे भेजे तो उसको बोलना है कि उस बैंक का अकाउंट होता है उसका जो पासबुक होता है उसका प्रिंट मारने के लिए, तो वहाँ पे दोस्तों आपके ट्रांजैक्शन की एंट्री दिख जाएगी। और दोस्तों अगर आपका ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाता है और आपको लगता है कि आपके अकाउंट में पैसे रिटर्न नहीं आए तो आपको भी क्या करना है, आपका जो, जो अकाउंट google pay से लिंक है तो उसका जो पासबुक है उसके आपको प्रिंट मार देने है। और अगर आपके अकाउंट में पैसे आ गए होंगे तो आपको वहाँ पर एक क्रेडिटेड की डेबिटेड के साथ एक क्रेडिटेड के भी एंट्री आपको वहाँ पे शो हो जाएगी। तो दोस्तों इसी तरह आप जो google pay का ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग का प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपके जो डाउट्स है वो सॉल्व हो गए होंगे। अगर फिर भी आपके मन में कुछ डाउट या फिर क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके सारे सवालों के जवाब दे दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।